है मैं आश्रा दोस्तों इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है इंडिन ओवर्सीज बैंक इस स्टॉक जिसको हम आई होगी के नाम से जानते हैं यह स्टॉक 74.40 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है मार्केट में आज इसने 10.74% का अपनों दिया है मार्केट कैप है इसकी 1,40,609 करोड की मोटर होल्डिंग इसकी 96.40% है वेल्यू 13.40 है इविडिंट यह स्टॉक देता नहीं है और फेस वेल्यू 10 है फंडविंटल विडियो में अलज़ी बिना चुकी है अब देख सकते हैं अभी के लिए देखे तो इस टॉक 50 & 200 यह दोनों से उबर ट्रेड कर रहा है जो कि एक अजशी बात है पी रेशो के बात करें तो मेडिं से थोड़ी सी उपर है फाइव यह के टाइम स्पैम पे एंड बन मंथ की ताइम स्पैम पर देखे तो बहुत ही चोटो सी उपर है तो कोई इस दिक्कत की बात नहीं 47.80 के आसपर साइथिंक इसका मेडियन रहेगा एंड इसका जो अभी पी चल रहा है वो 50.10 के है इसकी कोई कंसरन की बात नहीं है से मार्जिन की बात करें तो यहाँ पे meme बिल्कुल इंटेक्ट है अपरेशन परेशन परेशन परफित मार्जिन थोलह सा डाइब डाउन किया है एक लिम और चेक करें थे रहें और इंज किला का, यह ब्रॉपरेशन परीजिना वो यहां से recover करने की कोशिश कर है sales quarter on quarter बहुत अच्छे तरीके से फिर से increase हुई है अब यहां पे hidden है थोड़ी सी चीज़े जो मैं आपके साथ ज़रूर सांचा करना चाहूंगी देखी यहां पे जो इसका result आया है तो result यह financial profit आया है इनका कम financing profit income काफी ज़्यादा कम आया है and result इस वार इसलिए अच्छा आया हुआ है financing profit बहुत ज़्यादा कम आया है result इसलिए अच्छा है कि इसकी other income है वो majorly double के आसपास इसकी वो आई है तो double के यह तो काफी ज़्यादा कम आया है अगर other income को हम consider करें तो ठीक है यह चल रहा है and earning per share की बात करें तो earning per share जो है हमारा पहले 0.38 था इस वार 0.43 हो गया तो कि सारे earning per share जो लगता है वो net profit पे लगता है and gross NPA जो है वो थोड़ा कम हो गया है and net NPA जो है वो भी छोटा सा कम हो गया है same quarter on quarter sorry same year on year वाले की हलात है कि अगर हम other income को निकाल दे तो उतना कुछ खास हमारा result आया नहीं है quarter on quarter फिर अच्छा result नहीं आएगा तो कि financing profit भी एक तो minus में जादा गया है और उपर से other income भी जादा आई है तो उसके तरीके से मतलब मुझे रगता है कि थोड़ा सा है दिक्कत वाल यहां पर बट इतनी कोई major बात नहीं है यह पहले भी इसका financing profit देखे कितना जादा इसका कम आता हुआ हमें दिखाई दिया है उसके बाद इसरे recovery की फिर से कम आया फिर उसके बाद recovery में चल रहा था फिर से थोड़ा सा हमें कम आता हुआ दिखाई दिया है तो इतनी कोई major बात नहीं है छोटा मोटा ऊपर चलता रहता है and IOB जो है इसका full form है Indian overseas bank तो पता ही चल रहा हमें यह bank है तो bank का usually जो है वो रहता ही है अपना financing profit minus में तो इतनी कोई बड़ी बात नहीं बस यह है कि financing profit minus का जादा बढ़ गया है क्योंकि RBI से borrowing होती है कोई क्या होता है कोई क्या होता है तो यह सारी चीज़े इतनी मतलब थोड़ी सी ध्यान में देने वाली of course हैं क्योंकि company के काम के तरीके और बाकी सारी चीज़े पता चलती है क्या बट यह minus में होना इतनी कोई बड़ी दिक्कत की बात है majorly minus में जादा हो गया वो दिक्कत की बात है promoter holdings की बात करें तो promoter holding है हमारी काफी time से same ही चलती आ रही है and FIIs की बात करें क्योंकि यह है कि इसका जो जो यह करती है consolidate and correction देती है उसका time नहीं यहाँ पर कम होता जा रहा है and अभी भी हो सकता है कि यह हमारा उसी तरीके का breakout हो जो हमें breakout पहले मिले है पहले यह 309 bars बदर 309 trading days में इसने breakout दिया था फिर हमें लगवग 100% के आसपास का move बिला फिर उसके बाद जब यह consolidate करना नीचे गिरा और consolidate करना चालू किया तो इसने हमें 167 bars में trading days में अच्छा move दिया फिर उसके बाद जब इसने consolidate करना start किया फिर इसने 78 bars में मतलब 78 trading days के बाद हमें move दिया फिर उसके बाद इसने अभी 68 trading days के बाद हो सकता है कि यह हमारा यहां से निकलने का chance हो जैसे कि यह pattern बनाता है क्योंकि आप यहां पे देखिए कि यहां पे भी जब यह निकलने लगा तो RSI इसी point पे थी यही same pattern बना था RSI उपर गे यहां पे देखिए तो RSI कही न कहीं उसी same pattern पे थी और RSI उपर गे अभी भी कही न कहीं में को लगता है कि वही pattern बन रहा है और हो सकता है कि यहां से हमारा stock निकल जाए तो पहले का देखिए यहां पे 87% का हमें move बिला है यहां पे 95% का move मिला है यहां पे थो हमें थोड़ा ज्यादा मिला था 154% का move बिला है तो हम 87% नी लेके चल रहे है 95% 93% नी लेके चल रहे है हम यहां पे सिर 60% के move की उमीद लेके चल रहे है कि हो सकता है और यह कितने time में दिया है इसने move एक बार time भी हम चेक कर लेते हैं कि कितने major time में यह move देता है यहां पे क्योंकि बीच में hiccup गयाता है consolidation भी होती है तो 34 bars मतलब 30 trading days and 53 मतलब 2 महीने के अंदर यहां पे दिया है इसने अब यहां पे चेक कर लेते हैं कितने time में दिया है तो यह यहां तक गया था high तो यह भी इसने लगव लगव डेड़ महीने के अंदर अंदर दिया था तो हो सकता है कि यह जो हम target लिक के चले हैं 60% के हो सकता है कि हमें यह क्योंकि यह May चल रहा है तो June का महीना और July का हो सकता है 15 July तक हम stock को यहां trade करता हुआ देखे जो कि बहुत बड़ी बात में होगे क्योंकि इसमें 60% मैंसे हम छोटा सा achieve कर चुके हैं अगर यह pattern सही है तो ठीक है अगर यह same pattern को यह follow करता है जो इसने पहले किया है और यह वाले हम देखना भूल गए कि यहां पे इसने कितने percent के move दिये थे तो यहां से इसने चालू किया था and यहां तक इसने दिये थे 100% के move दिये हैं लगवग तो हम आभी 60% के ही लेके चले थे और अगर यहां से ही breakout इसने दिया है तो मुझे रखता है कि 111 110 112 के आसपास हो सकता है July 15 तक हम इसको trade करता हुआ देखें ठीक है और उसको जीव करने के लिए हमें 50% के आसपास की move की उमीद है and आज जो हमें candle मिली है अब आज आते हैं हम पे ओड टेक्निकल्स पे तो आज जो हमें candle मिली है वो हमें मिली है एक मारु गोजू पैनल हमें यहां पे देखने को मिली है and कफी अच्छा वॉल्म भी आया है कल वॉल्म फ्राइडे को जी वॉल्म आया था 17 मिलियन का and आज जो आया है 125 मिलियन का आया है NSE पे मत्कब 12 12, 13 करोड के आसपास का वॉल्म आया है बहुत अच्छा वॉल्म आया है अब यह वॉल्म क्यों भी आया है एक न्यूस भी है Google के उसको मैं आपको दादे तीन दिन पहले की न्यूस है दो दिन तो छुटिया थी तो Friday को यह न्यूस निकल के आई है कि यह जो है Indian Overseas Bank जो है I.O.B यह Financial Year 2024 and 2025 जो अभी Financial Year चल रहा है उसमें 88 new branches open कर रहा है मतलब 88 new branches open कर रहा है that means इसको business है right business मिल रहा है and बाकी सारी चीज़े है growth इसको देख रहा है expansion 88 new branches बहुत बड़ा expansion होता है तो अपना यहां पर expand भी कर रहे हैं and बाकी सारी चीज़े भी है तो मुझे लगता है कि यह काफी अच्छा move है and future का vision मैं को लगता है fundamentally दो चीज़े है company को strong बनाने के जो major और बड़ी असानी से देखी जासकती है कि company का vision क्या है future का and company उस vision को पूरा करने के लिए कर क्या रही है दूसरी वाली चीज़ बहुत important है कि company का execution क्या है company कर क्या रही है तो अभी के लिए मुझे लगता है कि company का vision भी अच्छा है and company कुछ कर भी रही है and यहाँ पे भी अगर हम RSI देखे तो RSI ने वही same pattern बनाया था पहले उपर गे छोटा सा halt बनाया उसके बाद उपर गे यहाँ उपर गे छोटा सा halt नाया उसके बाद उपर गे तो RSI यहाँ पे range change करती है इसकी and उसके बाद यह move देती है and RSI इस time है 71.52 के point पे and जब जब ऐसे ऐसे move हमें मिले है एक बार RSI का check पे लेते है यहाँ पे हमें move मिला है तो RSI हमारी गई है यहाँ पे 83 यहाँ पे move मिला है RSI हमारी गई है यहाँ पे 88 and इसके बाद हमें यहाँ पे move मिला है 100% के आसपास का तो 92 गई है ठीक है तो अब देखे इसको मैं थोड़ा सा जब इस शेडिंग आज़ा था थी इसको मैं overbought zone भी कहती हूं लेमेन लेंगज में कि वहाँ से बेसिकली टेक्निकल लेंगज में इसको कह सकते कि reversal मिलने वाला है ठीक है तो अब देखे trading view का भी strong buy है यह जो target है 12.72 के यह मैं लेके चली हो 4 जून तक ठीक है and मुझे लगता है कि यह 13% के आसपास दे सकता है वहां से यह मैं क्यों लेके चली हूँ क्यों हो सकता है इसके उपर के move दे जाए बट sustain ना करे क्योंकि यह इसके high के है 52 week high का यहाँ पर resistance है तो मुझे लगता है थोई से मशक्कत करने पड़ेगी पाकि निकल गया अब यहाँ पर देखे तो price band 20% का है and यह move मैं आपको बता दी कि 15 July के है तो बस ही मेरी analysis है buy, sell, hold की कोई recommendation है आप अपनी analysis कीजिए जाने ही समझे पढ़िए और फिर invest करिए मिल थे next video में तब तक के लिए शुक्रिया and happy investing